जब भी आप ऐसे सर्च करोगे ना किसी भी ऑनलाइन शॉपिंग प्लेटफॉर्म पर earphones अंडर 500 या best earphones अंडर 500, तो काफ़ी काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, जैसे कि boAt, M I, J B L, Philips, Boult, pTron. तो ऐसे में दिमाग तो थोड़ा कंफ्यूज होता ही है, और दिमाग फिर और ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है जब हम एक ही ब्रांड के और मल्टीपल ऑप्शंस देखते हैं, जैसे कि boAt, boAt basshead 100, boAt basshead 102, boAt basshead 242, काफ़ी सारे ऑप्शंस। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं boAt basshead सीरीज़ की। इसमें टोटल 8 हमने चूज़ किए हैं जो मोस्ट पॉपुलर थी, जिनकी रेटिंग रिव्यूज़ भी अच्छे थे और काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं ये ऑनलाइन सेलिंग प्लेटफॉर्म्स पर। तो सबसे ज़्यादा अजीब चीज़ ये है कि boat bassheads, जो उसके आगे बेस लग रहा है, बेस हेड्स के आगे, उसको देखकर ये लगता है कि लोगों को कि ये earphones bass लवर्स के लिए बनी है, इसमें बेस भर भर के होगा, क्योंकि कंपनी काफ़ी मार्केटिंग गिमिक भी करती है, बेस के नाम पे वो आपको कुछ भी दे सकती है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि सभी earphones में बेस ज़्यादा है। आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे और इसमें सबसे अच्छा बेस, bass लवर्स के लिए कौन सी परफेक्ट रहेगी। वोकल्स भी दोस्तों देखिए अच्छे होने चाहिए, क्योंकि वोकल्स अच्छे नहीं है तो लॉन्ग टर्म में नहीं सुन पाओगे। मूवीज़ के लिए कौन सी बेस्ट रहेगी, लाउडनेस किसकी अच्छी है, कॉलिंग के लिए कौन सी बेस्ट रहेगी, प्लस बिल्ड क्वालिटी किसकी अच्छी है। तो सारे टॉपिक्स पर बात करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में सबको देख लेते हैं earphones को, क्योंकि हर किसी की दोस्तों पसंद भी अलग अलग है। किसी को लव सॉन्ग पसंद है, किसी को सैड सॉन्ग पसंद है, किसी को मूवी के लिए चाहिए, किसी को गेमिंग के लिए चाहिए, किसी को ट्रैवल के लिए चाहिए। You know what I mean. Okay, तो बारी बारी से देख लेते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं boAt basshead 100 से, और इसमें आपको मिल जाता है एक स्ट्रेट जैक, किसी भी तरीके का एंगुलर टिल्ट नहीं है जैक के अंदर, और ये गोल्ड प्लेटेड जैक दोस्तों नहीं है। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी मुझे इसकी अच्छी लगी, वायर्स की जो क्वालिटी काफ़ी थिक है, build quality is overall good. And mic की जो प्लेसमेंट मैं बोलूँ तो जहाँ दो वायर्स का जॉइंट होता है वहाँ है, यानी कि माउथ से थोड़ा नीचे है। माइक प्लेसमेंट इसकी अच्छी नहीं है बिल्कुल भी। ओवरऑल दोस्तों साउंड की बात करें तो काफ़ी बैलेंस्ड सी साउंड है इसके अंदर, यानी कि ना तो बेस ज़्यादा है, ना मिड्स ऊपर है, ना ट्रैवल ऊपर है, तो समथिंग समथिंग बैलेंस्ड है। और लाउडनेस भी दोस्तों इसकी बहुत ज़्यादा नहीं है, तो लाउडनेस भी एवरेज है इसकी boAt basshead 100 की, यानी कि ओवरऑल एक एवरेज सा पैकेज, पैकेज बना के दिया है। तो हम ये बोल सकते हैं कि ये bass लवर्स के लिए दोस्तों नहीं है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर थोड़ा सा कंट्रोल्ड बेस दिया गया है। और बेस की नेचर की मैं बात करूं तो काफ़ी एक बैलेंस सा बेस है, ना अपर बेस ज़्यादा है ना लोअर बेस ज़्यादा है। वन मोर थिंग दोस्तों, मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं अपर और लोअर बेस की, ठीक है। बेस के दो टाइप्स होते हैं, तो आप बार बार कंफ्यूज ना हो, तो इसलिए आप डाउनलोड कर लीजिए फ्रीक्वेंसी जनरेटर ऐप, और इसके अंदर आप earphones लगा के टेस्ट कर सकते हैं। 60 हर्ट्ज से ऊपर वाला फ्रीक्वेंसी को प्ले करते हैं, 60 हर्ट्ज से जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाएंगे वो अपर बेस में कन्वर्ट होता जाएगा। 60 हर्ट्ज से नीचे नीचे lower bass, lower bass, lower bass, means that lower bass feel ज़्यादा होता है, सुनाई कम देता है और आपको इरिटेट भी कम करता है। अपर बेस आपको सुनाई ज़्यादा देता है, फील कम होता है, प्लस अगर ये बूस्टेड हो तो इरिटेट भी कर सकता है, तो रिमेंबर that. तो ओवरऑल दोस्तों हम बोल सकते हैं कि boAt 100 मूवीज़ और म्यूजिक दोनों के लिए आपके लिए गुड रहेगी, गुड। और आगे देखते हैं अभी और कौन कौन सी earphones है। नेक्स्ट इज boAt 102, इसमें आपको एंगुलर जैक मिल जाता है।
साथ ही साथ ये जैक गोल्ड प्लेटेड है। और दोस्तों इसमें एक अच्छी बात यह है कि ये आपको मैग्नेटिक अटैचमेंट के साथ आती है, plus build quality average average. लेकिन दोस्तों इस ईयरफोन की हाईलाइट है इसके वोकल्स। जी हाँ, वोकल्स सारे earphones के अंदर जिसके सबसे बेस्ट वोकल्स लगे वो ये ईयरफोन है 102 प्लस। अगर हम इस बात करें इसकी बेस की, बेस काफ़ी बैलेंस्ड सा मिल जाता है, अपर लोअर दोनों ही बेस काफ़ी बैलेंस्ड हैं, कोई भी बूस्टेड नहीं है। Treble is very good. Overall दोस्तों साउंड क्वालिटी देखें हम इस ईयरफोन की तो काफ़ी अच्छी रहेगी, मूवीज़ और म्यूजिक दोनों के लिए अच्छी है, लेकिन अगेन बेस लवर्स के लिए ये भी नहीं है। और दोस्तों बात करें इसके माइक प्लेसमेंट की, जहां दोनों वायर्स जॉइंट होते हैं, इसका माइक प्लेसमेंट भी वही है। दोस्तों नेक्स्ट इज boat 152। इसमें भी आपको एंगुलर गोल्ड प्लेटेड 3.5 mm जैक मिल जाता है। माइक की प्लेसमेंट अगेन वही है जहां दोनों वायर्स अटैच होते हैं जॉइंट के पास। बट बिल्ड क्वालिटी की दोस्तों अगर हम वैसे बात करें केबल की, तो केबल आपको यहाँ मिल जाता है टेंगल फ्री ब्रेडेड केबल। तो ये इसका एक प्लस पॉइंट है कि टेंगल फ्री केबल मिल जाता है, जो कि आपको boat 100 और 102 में देखने के लिए नहीं मिलता। अब दोस्तों बेस के बारे में इसमें बताना चाहूँगा मैं। बेस दोस्तों ये एक बेस बूस्टेड ईयरफोन है जहां अपर और लोअर बेस दोनों बूस्टेड मिलते हैं, लेकिन बेस बहुत ज़्यादा, खास करके इसका जो अपर बेस है, इंटरफेयर करता है वोकल्स के अंदर। तो मैं ये बोलूँगा कि गज़ल्स के लिए बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं है, मूवीज़ के लिए भी बिल्कुल परफेक्ट नहीं है। जिसको बेस पसंद है वो इसको ले सकता है, बट बेस की जो क्वालिटी है, देखिए बेस ज़्यादा तो है, क्वांटिटी है, लेकिन quality not much so great. अगर हम इस हिसाब से बेस की देखें तो बेस इसका 100 प्लस 102 दोनों से ज़्यादा है, लेकिन उन दोनों से कम है इसकी वोकल क्वालिटी। नेक्स्ट है दोस्तों 162 boat basshead 162। इसमें भी दोस्तों आपको एंगुलर 3.5 mm गोल्ड प्लेटेड जैक मिल जाता है। माइक की प्लेसमेंट अगेन वही है जहां दोनों वायर्स जॉइंट होते हैं। ये चीज़ थोड़ी सी मैं बार बार बोल रहा हूँ अच्छी सी नहीं है, क्योंकि इसमें दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या हो जाती है इस केस में कि माउथ के पास आपको लाना पड़ता है जब भी आप ट्रैफिक एरिया में जाते हैं, तो माइक को आपको बार बार ऐसे मुंह के पास लाना पड़ेगा, तो it is not so good. इसमें भी दोस्तों अच्छी बात यह है कि ब्रेडेड टेंगल फ्री केबल मिल जाती है, plus bass is very very irritating दोस्तों। हाँ, बेस इसमें अपर बेस ज़्यादा बूस्टेड है और वोकल्स की क्वालिटी भी कुछ खास नहीं लगी मुझे, और ट्रैवल भी एवरेज है। यानी कि ये थोड़ा सा एक वैसा पैकेज है कि हाँ earphones चाहिए ले लिया, लेकिन ये मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा boat basshead 162। तो नेक्स्ट है 172 boat basshead 172 gold plated jack के साथ आता है, एंगुलर जैक आता है। माइक की प्लेसमेंट अगेन जॉइंट्स के पास। और, और बात करें इसके साउंड की तो बेस इसका बैलेंस है, ट्रैवल भी एवरेज है, लेकिन वोकल्स की जो क्वालिटी है नॉट सो ग्रेट। यानी कि वोकल्स की क्वालिटी में बोलूँ तो Boat bass head 100 और boat bass head 102 दोनों से डाउन है, यानी कि आप बोल सकते हैं सेम है 152 और 162 के जैसे, ठीक है। बाय द वे आप कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ओवरऑल रैंकिंग मैं आपको वीडियो के लास्ट में जरूर प्रोवाइड कर दूंगा। और अगेन दोस्तों इसकी हम बात करें बिल्ड क्वालिटी की, यहाँ पे अगेन ब्रेडेड केबल आपको मिल जाती है जो कि tangle free. Next is boat 182 angular gold plated jack, braided tangle free cable और माइक प्लेसमेंट अगेन जॉइंट्स के पास मिल जाती है आपको। और इसका ट्रैवल काफ़ी हार्श है, यानी कि ओवरऑल साउंड क्वालिटी इसकी भी कुछ खास नहीं है। वोकल्स क्वालिटी भी एवरेज एवरेज बोलूँगा, अच्छी नहीं है ज़्यादा। और अगर हम बात करें दोस्तों बेस की, तो अपर बेस इसमें ज़्यादा है, लोअर बेस कम है, जो कि इस ईयरफोन को थोड़ा सा इरिटेटिंग बना देता है इन टर्म्स ऑफ बेस। तो ये भी थोड़ा सा मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। तो नेक्स्ट इज दोस्तों boat bass है 225। अब तक की जितनी भी earphones है सबसे बेस्ट बिल्ड क्वालिटी यही प्रोवाइड करता है। प्लस किसी को चाहिए हार्ड बेस, हार्ड पंच चाहिए, जिसको हिप हॉप गाने ज़्यादा सुनता हो, ठीक है, तो वो इसको ले सकता है। काफ़ी जो बेस में जो पंच मिलेगा आपको अच्छा मिलेगा। लेकिन अगेन कुछ लोगों को थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं लग सकती ईयरफोन कानों के अंदर, कंफर्टेबिलिटी का इशू हो सकता है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। आप इसके डिज़ाइन को यहाँ देख सकते हैं। प्लस अगर मैं बात करूँ दोस्तों इसकी माइक प्लेसमेंट की, बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल आपके माउथ के पास माइक, माइक प्लेसमेंट आपको मिल जाती है, तो कॉलिंग के दौरान आपको ये ईयरफोन काफ़ी अच्छी लगने वाली। तो बात करें दोस्तों लाउडनेस की, लाउडनेस के अंदर भर भर के दी गई ये जितनी भी बाकी earphones हैं उनसे मुझे काफ़ी ज़्यादा लाउड लगी। और इसको आप 50-60% वॉल्यूम पर सुन लें तो बहुत होगा, 100% पर तो बिल्कुल भी नहीं सुन पाएंगे। बाकी दोस्तों मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि बाकी भी जो earphones हैं उनको भी आप ऐसा नहीं है कि 100% वॉल्यूम पर सुन सकते हैं, उनके अंदर भी लाउडनेस काफ़ी काफ़ी भर गई, लेकिन इसके अंदर थोड़ी सी और ज़्यादा एक्स्ट्रा है, ठीक है। प्लस इसको आप मूवीज़ के लिए यूज़ ना करें तो थोड़ा सा ठीक रहेगा, बेस मूवीज़ देखते टाइम इरिटेट कर सकता है। और दोस्तों इसमें भी आपको गोल्ड प्लेटेड जैक मिल जाता है जो कि एंगुलर है। And the last is boat bass head 242, जिसको soft bass plus deep bass चाहिए उसके लिए है दोस्तों boat bass head 242। इसका बेस में जो पंच है वो हार्ड नहीं है, सॉफ्ट है, लेकिन डीप के साइड बेस है इसका, यानी कि डीप बेस चाहिए तो इसका सारी earphones में अब तक जिसका मुझे डीप लगा, लो बेस जिसको बोलते हैं, वो बेस boat bass है 242। प्रॉब्लम थोड़ी सी इसकी ये लगी कि ये भी गोल्ड प्लेटेड होना चाहिए था, एंगुलर होना चाहिए था इसका जैक, जो कि नहीं है। माइक प्लेसमेंट ओके है और बिल्ड क्वालिटी में इसमें ब्रेडेड केबल होती तो अच्छा होता, लेकिन इसमें ब्रेडेड केबल भी नहीं है, तो किसी में कुछ है किसी में कुछ नहीं है, थोड़ा सा एक कॉम्बिनेशन आपको बना के लेना पड़ेगा। और दोस्तों वोकल्स भी इसके एवरेज हैं, बाकी मतलब ये लो बेस जिसको पसंद है उनके लिए बनाए गए earphones. ठीक है दोस्तों, अब फाइनल कंक्लूजन की बात है, अब मैं एक ही करके आपको मस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ। तो ओवरऑल कंक्लूजन इस वीडियो का दोस्तों कुछ इस तरीके से हम बोल सकते हैं, अगर आपको एंगल्ड, एंगल्ड जैक चाहिए जो कि गोल्ड प्लेटेड हो तो आपको इन सभी 8 ईयरफोन से मिल जाता है सिवाय दो के, boat bass head 100 और boat bass head 242। और अगर आपको earphones कॉलिंग के लिए चाहिए, कॉलिंग की प्रायोरिटी है आपकी earphones की, तो परफेक्ट रहेगा कि माउथ प्लेस, माउथ के काफ़ी पास हो माइक प्लेसमेंट, तो उसके लिए दो earphones और वो दोनों हैं दोस्तों 225 एंड 242। तो कॉलिंग के लिए आपको ये दोनों कंसिडर करनी चाहिए। अगेन दोस्तों बिल्ड क्वालिटी, मतलब कि बिल्ड क्वालिटी में दोस्तों अगर मैं बोलूँ केबल की अच्छी क्वालिटी चाहिए आपको, तो boat bassheads 225 is the best among all these. Okay, उसके बाद अगर मैं बोलूँ तो जितनी भी ब्रेडेड केबल्स मैंने बोली हैं, जैसे कि 152, 162, 172, 182, ये आप इनको कंसिडर कर सकते हैं। इनमें आपको ब्रेडेड टेंगल फ्री केबल मिल जाती है। नाउ दोस्तों अब बारी आती है वोकल्स की। वोकल्स के लिए कौन सी ईयरफोन चुन सकते हैं? वोकल्स पे दोस्तों मैं रैंक 1 में रखना चाहूँगा अपने हिसाब से 102 को, जिसके वोकल्स मुझे काफ़ी स्मूथ एंड फाइन लगे जितनी भी earphones हैं। कंपैरेटिव दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि अंडर 500 इसके सबसे बेस्ट हैं। कंपैरेटिव इन 8 earphones में कौन सी बेस्ट है, ठीक है। Boat bassheads 102 के जो वोकल्स हैं काफ़ी क्रिस्टल क्लियर हैं, काफ़ी अच्छे हैं, मूवीज़ वगैरह में आपको मज़ा आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों रैंक 2 पे मैं रखना चाहूँगा boat bassheads 225 को, और उसके बाद boat bassheads 100 and boat bassheads 242। दोस्तों बेस की बात करें तो बेस में मैंने आपको यहाँ दो ऑप्शंस मिल जाते हैं जिनका बेस इन सब earphones में अच्छा है, ज़्यादा है, बूस्टेड है। वो है boat bassheads 242 and boat bassheads 225। 225 उनके लिए दोस्तों जिनको हार्ड बेस चाहिए, boat bassheads 242 जिनको soft plus low plus deep bass चाहिए। ओके, रिमेंबर इट, कंफ्यूज मत होना दोनों के बीच में। और हाँ दोस्तों कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, कोई भी डाउट हो तो आप उसमें मुझसे किसी भी ईयरफोन के बारे में कुछ भी पूछ सकते हैं। अब दोस्तों लास्ट चीज़ रहती है मूवीज़। मूवीज़ में अगेन वोकल्स अच्छी होनी चाहिए, डायलॉग क्लैरिटी अच्छी होनी चाहिए, उसके लिए मेरे हिसाब से परफेक्ट रहेंगी बिल्कुल boat bassheads 100 और 102। तो दोस्तों ये था फाइनल कंक्लूजन इस पूरी वीडियो का। आई थिंक आपको कोई कंफ्यूजन रही नहीं रहनी चाहिए, वोकल्स के लिए कौन सी लेनी है, मूवीज़ के लिए कौन सी लेनी है, बेस के लिए कौन सी लेनी है, कॉलिंग के लिए कौन सी लेनी है, बिल्ड क्वालिटी किसकी अच्छी है, मैंने सब कुछ शेयर कर दिया। उसके बावजूद भी कोई कंफ्यूजन बचता है तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। और हाँ, इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना, वहाँ भी आप मुझसे पर्सनली किसी भी लेवल पे सवाल पूछ सकते हैं इन earphones या किसी और गैजेट के बारे में। तो मैं चलता हूँ और मिलते हैं किसी नेक्स्ट कंपेरेटिव वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।